एटा में मददाता सुची में जीवीत दोगों को भी मृतिक दर्शाकर वोटर लिस्ट में फरजी वाड़ा कर 20,000 से ज्यादा लोगों के नाम काटने के मामले में जिला प्रशासन अपने मताहतों को बचाने में जुट गया है रविवार को भले ही चुटी हो लेकिन अली गंज तहसील गुप्चुप तरीके से खुली और चुटी के दिन भी आराई अमीन और लेखपाल अपने को फंस्ता देख हजारों की संख्या में बैंक डेट में नोटिस तामिल कराने की कारवाही करते नज़र आए ताकि ये सिद्ध हो जाए कि जिन लोगों को ये मृत दर्शाया गया है उनके नाम कटे है हुआ हुआ है